बेंगलूरू के हरीश आज अपने हुनर की बतौलत आसमान चू रहे हैं। पैशन से पहचान तक का ये सफर 11 साल पहले शुरू हुआ था। कड़ी मेहनत करते हुए हरीश अपना हुनर तराशने लगे। लेकिन उनका सफर काटो भरा था। मैं एक कारपेंटर का काम 2012 से शुरू किया, कम से कम 12 साल हो गया। लेबर ने मुझे काम सिखाया है। मेरा प्रोजेक्ट गाउं में हुआ है, होबली में हुआ है, और तालुक में हुआ है, जिल्ला में हुआ है, ऐसे। हरीश ने इंटीरियर वर्क की दुनिया में कदम अपने घर के काम के जरिये रखा। उम्मीद धी कि उनका ये कदम उनकी दुनिया में रंग भरेगा। लेकिन कड़ी चुनोतियां उनका इंतजार कर रही थी। पर उनका पता चला ग्रीन प्लाई की मुहिम हिंदुस्तान की शान के बारे में। हरीश ने अपने काम की कुछ तस्वीरे हिंदुस्तान की शान को भेजी और उनका सपना पूरा होने लगा बड़े मंज पर जाने का। हरीश की शिल्पकारी ऐसी रंग लाई की उन्हें बुलाया गया मुंबाई। और दोसों से ज्यादा प्रतियोगियों के बीच अपने हुनर की बदालत हरीश बने हिंदुस्तान की शान के साउथ जोन के विनर। हरीश ने हर काम में ग्रहकों की पसंद नापसंद का खास खयाल रखा। उनकी जरूरतों को बारी की से समझा। बहतरीन कारीगिरी के साथ साथ एक खुबसूरत विवहार भी हरीश के पास है। वो एक अनाथ आश्रम में मौझूद बच्चों के लिए काम करते हैं। अन एवरी प्रॉजेक्ट अमारा जो प्रॉफिट है उसमें हमने क्या करता है थोड़ा थोड़ा सोशल वर्क भी करता है उसमें। जैसे हम ओलडेज होम को जाता है और ओफनेज कर जाता है और इदर हमारा स्टेट में जो गवर्मेंट का स्कूल है नस्दिक में जो गवर्मेंट का स्कूल है उदर जाके हम मैने में दो बार जैते दो मैने में एक बार ऐसा जाके हम उदर शिक्षन करता है। हरीश के हुनर को दुनिया तक पहुचाने के लिए सज गया हिंदुस्तान की शान का शांदार मंच आज हरीश जैसे कई हुनरदार कारपिंटर कांट्रेक्टर्स के सपनों को साकार करने का जरिया बन रहा है हिंदुस्तान की शान का ये खुबसूरत मंच हिंदुस्तान की शान यानि एक ऐसा मंज जहां हर हुनर को मिलती है अपनी पहचान